નયનને બંધ રાખીને મેં જ્યારે તમને જોયા.
सो हेलो दोस्तों, आज हम नयन सॉन्ग का लिरिक्स स्टेटस बनाएंगे क्योंकि दोस्तों इस सॉन्ग भी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। साथ ही दोस्तों हम यहाँ इस वाले स्टेटस में जो फोटो का जो स्लाइड का जो इफेक्ट होता है वो भी हम लगाएंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वैसे फोटो स्लाइड हो रहा है, तो इस तरीके का इफेक्ट भी इस वाले स्टेटस में लगेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा भी इस टाइप का स्टेटस भी ट्रेंड में चल रहा है। तो अगर आप भी इसी तरीके का स्टेटस बनाना चाहते हैं तो उसको स्टेटस को कैसे बनाते वो मैं आपको इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखें। साथ ही चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए अब आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस तरीके की स्टेटस वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको काइनमास्टर ऐप को ओपन कर लेना है। काइनमास्टर ओपन करने के बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर नाइन इंटू सिक्सटीन वाला रेशियो आपने सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले तो आपको जिस भी फोटो पर आप पीछे की तरफ मतलब कि जो भी फोटो आप स्लाइड वाला इफेक्ट देना चाहते हैं उस वाले फोटो को सबसे पहले आपने यहाँ पे ऐड कर देना है, ठीक है, जो कि बैकग्राउंड में रहेगा और थोड़ा सा स्लाइड होगा। तो उस वाले फोटो को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं सबसे पहले किसी एक फ़ोटो को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो को ऐड करने के बाद अब इस वाली फोटो का आप जितने भी सेकंड का आप स्टेटस बनाना चाहते हैं उतनी सेकंड तक आगे तक खींच लेना है, ठीक है। उसके बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब फिर से इस वाले लेयर पे आपने क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको कैंची के पास वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पर आपको स्टार्ट पोजीशन पे आना है। स्टार्ट पोजीशन पे रह के फोटो को इस तरीके से जूम कर देना है और यहाँ पर स्टार्ट पोजीशन में आपको जिस भी तरफ आपको फोटो को रखना है वहाँ पर आपने रख देना, जैसे कि मैं इस तरफ रखना चाहता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से हम दूसरी तरफ इसको स्लाइड करेंगे तो इस वाले साइड पर रख दीजिए। फिर आपको आ जाना है एंड पोजीशन पे, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्ट पोजीशन फिर एंड पोजीशन पे आ जाए। फिर से आपको फोटो को जूम करना है, जितना पहली बार जूम किया था उतना आप जूम कर लीजिए। अब आपको फोटो को जिस तरह भी स्लाइड कर देना चाहते हैं उसी तरह का आपको स्लाइड करना है। तो स्टार्ट में हम यहाँ पे रखेंगे तो इसको थोड़ा सा हम स्लाइड करके यहाँ पर ले जाएंगे। तो इस तरीके से आपको एंड पोजीशन आपने सेट कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर एंड पोजीशन सेट कर दी, फिर इसको राइट के बटन पर क्लिक कर लीजिए। तो अब इसमें देखिए इस तरीके से स्लाइड का इफेक्ट आ जाएगा आपकी फ़ोटो में। ओके, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। फिर आपको स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब जाना है लेयर पे, उसके बाद जाना है यहाँ पर इफेक्ट पे और यहाँ पर आपको जो बेसिक इफेक्ट रहता है वहाँ पर आना है और ये बेसिक इफेक्ट पहला वाला लेना है और इसको आपको इस तरफ क्लिक कर देना है इसके ऊपर और इसको पूरी वीडियो में इस तरीके से आप कर लीजिए और इसको आपको पूरी वीडियो में आगे तक ले जाइए। ओके, पूरी फ्रेम में लेके पूरी वीडियो में आगे तक ले जाइए। फिर जाइए सेटिंग पे और इसको आपको तीन या तो फिर चार रख देना है। फिर राइट के बटन पे क्लिक कर देना है। अब आपकी फ़ोटो अगर बहुत ही ज़्यादा लाइट कलर की है, ठीक है, यहाँ पे देखिए अगर फ़ोटो आपकी बहुत ही ज़्यादा लाइट कलर की है तो आपको फ़ोटो लेयर पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको नीचे आ जाना, इसका विग्नेट आपने ऑन कर लेना, थोड़ा सा डार्क कलर इसमें ऐड हो जाएगा ताकि जब हम यहाँ पे लिरिक्स को ऐड करेंगे वो एकदम अच्छे से दिखाई देंगे, ठीक है। तो आपको विग्नेट ऐड कर देना ताकि इसमें थोड़ा सा डार्क कलर ऐड हो जाए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ मटेरियल्स की जरूरत पड़ेगी जिसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उसका यहाँ से आप जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों अगर डाउनलोड करने में कोई भी अगर आपको परेशानी होती है, वैसे बहुत ही सिंपल लिंक है, फिर भी अगर आपको कोई भी परेशानी होती है तो एक वीडियो मैंने बना कर दिया है जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा कैसे डाउनलोड करना है मटेरियल्स को, तो उस वाले वीडियो को देख लीजिए, सिर्फ दो मिनट की ही वीडियो है, आपको बहुत ही सिंपल से आप डाउनलोड कर लोगे। तो डाउनलोड करके मीडिया पर जाइए और फिर यहाँ पर आपको सबसे पहले जो फ्रेम मैंने दिया है उस वाले फ्रेम को आप यहाँ पर ऐड कर लीजिए।
ओके, फ्रेम को ऐड कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों फ्रेम को इस तरीके से आपको यहाँ पर सेट कर देना है, ठीक है। साइज आपको अपने हिसाब से जितने रखना चाहते हो उतने रख दीजिए और यहाँ पर सेट कर लीजिए। अब सेट करने के बाद दोस्तों इस वाले लेयर को आपको पूरी वीडियो में आगे तक ले जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब यहाँ पर आपको आ जाना है तीन डॉट के ऑप्शन पे ऊपर की तरफ, ठीक है। तो इस लेयर पे रह के तीन डॉट पे जाना है और इसका आपको डुप्लीकेट क्रिएट कर देना है। अब जो डुप्लीकेट लेयर ये क्रिएट हुआ उसको आपको यहाँ से थोड़ा सा साइड में लेना है, थोड़ा सा इस तरीके से आपको घुमा देना है और इसको यहाँ पर आपने इसके नीचे थोड़ा सा यहाँ पर आपने इस तरीके से सेट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो फ्रेम को आपने यहाँ पे सेट कर लिया। सेट करने के बाद हमें यहाँ पे फोटो को ऐड करने होंगे। तो फोटोज़ को ऐड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हम फोटोज़ को ऐड करेंगे। तो फोटो को ऐड करने के लिए आपको जाना है लेयर पे, फिर जाना है मीडिया पे और जो भी फोटो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हो इस वाले फ्रेम में उस वाले फोटो को आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं इसी फोटो को फिर से सिलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो को सिलेक्ट करने के बाद इसको थोड़ा सा ऐसे बड़ा कर लीजिए ताकि एकदम सही से आप सेट कर सके। फिर इसको आपको फोटो को पूरी वीडियो में आगे तक ले लीजिए। पहले स्टार्ट वाले पॉइंट पे जाइए। अब फोटो को यहाँ पर आपको सेट कर देना है हमारी जो फ्रेम है वहाँ पर, ठीक है। तो फोटो को फ्रेम के हिसाब से यहाँ पर रख दीजिए। रखने के बाद यहाँ से आपको आ जाना है क्रॉपिंग पे और फिर यहाँ से इसको आपको क्रॉप कर लेना है। जितनी की हमारे फ्रेम है उसके हिसाब से आपने इसको क्रॉप कर लेना है। ओके, तो फ्रेम के हिसाब से सेट कर लीजिए। फिर राइट के बटन पे क्लिक कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो ऊपर वाली जो भी फ्रेम रही है, ठीक है, ये जो फोटो वाली फ्रेम है इस वाले लेयर पे आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हमारी ऊपर रहेगी यहाँ पर, इसके ऊपर आके फिर यहाँ पे तीन डॉट पे जाना है, इसको आपको ब्राइट टू फ्रंट कर लेना है। ओके, तो ये आगे आ जाएगी, फोटो हमारे पीछे चला जाएगी। अब दोस्तों फोटो अगर सही से नहीं है तो इसको फ्रेम को थोड़ा सा सेट कर लीजिए फोटो के हिसाब से, ठीक है। तो एकदम परफेक्ट आपको कर लेना है। उसके बाद अब तो दूसरी फोटो को यहाँ पर आपने ऐड कर देना है। तो दूसरी फोटो को ऐड करने के लिए फिर से लेयर पे जाना है, मीडिया पे जाना है और दूसरी वाली जो भी फोटो आप ऐड करना चाहते हो उस वाली फोटो को यहाँ पर सेट कर देना। और सेम प्रोसेस आपने जो भी पहले वाली फोटो में किया वही प्रोसेस आपने कर देना, ठीक है। पहले फोटो को एकदम परफेक्टली आप यहाँ पे सेट कर लीजिए और सेट करने के बाद आपको इसको अगर नहीं होता तो इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लीजिए फ्रेम के हिसाब से। ओके, और क्रॉप करने के बाद आपको फ्रेम को जो आगे की तरफ लाना होगा, ठीक है। तो पहले इसको आप सेट कर लीजिए। ओके, फोटो सेट हो गया। फिर राइट के बटन पे क्लिक कर लीजिए और फिर इस वाली फोटो को पूरी वीडियो में आप आगे तक ले जाइए इस तरीके से। और उसके बाद दोस्तों फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आइए। अब दोस्तों जो भी फ्रेम है फ्रेम पे क्लिक कीजिए यहाँ की, फिर तीन डॉट पे जाइए और इसको ब्रिंग टू फ्रंट कर लीजिए, ठीक है। तो अब हमारे दोनों फोटो यहाँ पर सेट हो गई और दोस्तों पीछे वाली फोटो भी आ गए, हमने स्लाइडिंग का इफेक्ट भी यहाँ पे लगा दिया है। और दोस्तों अब हमें यहाँ पे लिरिक्स को ऐड करना होगा। तो लिरिक्स को ऐड करने से पहले आपको यहाँ पे ऑडियो पे जाना है, जो भी सॉन्ग पे आप बनाना चाहते हो, जैसे कि मैं नयन सॉन्ग पे बना रहा हूँ तो आपको सॉन्ग को यहाँ पर ऑडियो पे जाके ऐड कर लेना है। तो सॉन्ग को ऐड करने के बाद अगर सॉन्ग का आगे का पार्ट अगर आपको कट करना है तो जहाँ से आपको सॉन्ग चाहिए वहाँ पर आपने आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर ट्रिम एंड स्लिप पे जाना है और यहाँ से आगे का पार्ट कट कर लेना है। कट करने के बाद इस वाले जो भी सॉन्ग का लेयर है उस वाले लेयर को आपको स्टार्ट वाले पॉइंट पे ले जाना है इस तरीके से ड्रैग करके। ओके, स्टार्ट वाले पॉइंट पे ले जाए। अब हमें लिरिक्स को ऐड करना होगा। तो लिरिक्स को ऐड करने से पहले आपको सॉन्ग को सुन लेना है, ठीक है। पहले इसको मैं छोटा कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको सॉन्ग को प्ले करके सुन लेना है। जो भी आपका सॉन्ग का जो भी वर्ड है, जितने भी सेकंड में जो भी वर्ड आते हैं वो सभी वर्ड हमें यहाँ पर लिखने होंगे, ठीक है।
बेचारे फ्रेशर्स सब चिकन्स की तरह पीले पीले पड़ गए।
तो पहले आप सुन लीजिए क्या क्या चीज़ आती है, उसके बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पर आ जाइए।
यो।
अब आपको यहाँ पर देखिए आ जाना है लेयर पे, फिर जाना है टेक्स्ट पे और जो भी सॉन्ग में बजा है वो आपको यहाँ पे लिखने है। जैसे कि मैं यहाँ पे इस वाले सॉन्ग में जो भी वो चीज़ जैसे कि नयन ने बंद रखे जो भी बजता है वो मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ तो वो मैं यहाँ पर टाइप कर लूँगा, ठीक है। तो मैं पहले ये चीज़ मैं टाइप कर लेता हूँ, आपको भी यहाँ पर टाइप कर लेना है। ओके, तो आप जितनी भी लाइन लिखना चाहते हैं लिख के ओके कर लीजिए। ओके करने के बाद टेक्स्ट वाले पॉइंट पे आइए, फिर यहाँ पर आपको जो भी टेक्स्ट आपको पसंद आता है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना, फिर ओके कर लेना है, फिर इसको आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ सेट करना है। जितनी भी लाइन आपने लिखी है उसको यहाँ पर आपने सेट कर देना है कि दो लाइन आपको लिखनी है, तो पहली लाइन हमने यहाँ पे लिख दी। उसी तरीके से उसके बाद इस वाले लेयर को आपको पूरी वीडियो में आगे तक ले जाना है। लेने के बाद आपको फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पर आ जाना है और फिर इसी लेयर पे आपने क्लिक कर देना है, तीन डॉट पे जाना है, इसका आप डुप्लीकेट लेयर क्रिएट कर देना है। अब जो डुप्लीकेट बना उसको यहाँ से आपको नीचे की तरफ ले आना है। ले आने के बाद यहाँ पर आपको इसको एडिट करना होगा। तो यहाँ पे कीबोर्ड पे जाइए, ठीक है, कीबोर्ड पे जाना है। उसके बाद तो पहली जो भी लाइन लिखी है उसको यहाँ से हटा देना है। उसके बाद वाली जो लाइन आती है वो लाइन आपने यहाँ पर लिख देनी है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर आता है मैं जा रहे, ठीक है, तो इतना मैं लिख देता हूँ। इसके बाद दोस्तों ओके कर लेना है और फिर इसको आपको नीचे तरफ यहाँ पर आपने सेट कर देना है। ओके, इतना हमने कर दिया। फिर इसको भी आपको राइट के बटन पे क्लिक कर दिया। अब दूसरी जो भी लाइन आएगी वो हमें यहाँ दोनों फोटो के बीच में यहाँ पर हमने लिखनी थी कि दो भी दो लाइन हमें यहाँ पर लिखनी, जो कि छोटी सी लाइन रहेगी, एक लाइन के हम दो पार्ट करके यहाँ पर लिखेंगे। तो जैसे कि मैं जा रहा है तमने जोया छे, वो यहाँ पे आएगा। तो लेयर पे जाएंगे, उसके बाद टेक्स्ट पे जाएंगे और सबसे पहले तमने लिखेंगे हम यहाँ पे। ओके कर देना है इतना लिखने के बाद। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस वाले फ़ॉन्ट को आपको बोल्ड रखना था, फ़ॉन्ट पे जाइए, थोड़ा सा बोल्ड फ़ॉन्ट आपको यहाँ पर रख देना है, फिर ओके कर लेना है, फिर कलर पे जाना है और यहाँ पर इसको आपको ब्लैक ले लेना है। ओके, ब्लैक लेने के बाद राइट के बटन पर क्लिक कीजिए। अब दोस्तों इसको यहाँ पर आपको हमारे इसको बड़ा कर लेंगे ताकि रखने में हमें आसानी रहे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से इसको हम सेट कर लेंगे यहाँ पर इस वाले फ़ोटो में। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस वाले लेयर को पूरी वीडियो में आपको आगे तक ले जाना है। ओके, फिर स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है, तीन डॉट पे जाना है, इसका आपको डुप्लीकेट बनाना है और जो डुप्लीकेट हुआ उसको आपके यहाँ पर दूसरी वाली फ़ोटो है यहाँ पर हम सेट करेंगे। फ़ोटो का हिसाब से इसको हम थोड़ा सा घुमा लेंगे और यहाँ पर रखेंगे और आगे का जो भी सॉन्ग का लाइन रहेगी वो हम लिखेंगे। तो कीबोर्ड पे जाएंगे और इसको यहाँ से हटा के आगे का जो भी पार्ट आता है वो हम यहाँ पे लिख देंगे। ओके, फिर ओके कर लेना है और यहाँ पर हमारे दोनों लिरिक्स देखे बन चुकी है। अब दोस्तों आगे का जो भी पार्ट बचा इतना हमने ऐड कर दिया। उसके बाद दोस्तों आगे की जो पार्ट दो लाइन बचती है वो हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो लिखने के लिए हम सेम प्रोसेस से जैसे कि हमने ऊपर लिखा वैसे हम यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। लेयर पे जाएंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे और आगे का जो भी पार्ट है वो हम लिख देंगे। तो मैं फटाफट से दोनों लाइन को लिख देता हूँ, आपको भी लिख देना है। ओके, तो यहाँ पे सॉन्ग में जितने भी पार्ट आते हैं वो लिरिक्स मैंने सभी लिरिक्स यहाँ पे मैंने ऐड कर दिए हैं। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लेयर पे जाना है, फिर जाना है मीडिया पे और यहाँ पर एक मैंने पीएनजी दी है हट वाली, उस वाली पीएनजी को आपने यहाँ पे ऐड कर देना है, ठीक है। तो इसको ऐड कर लीजिए, इसकी साइज आप जितनी भी रखना चाहते हैं उतनी रख के यहाँ पर आप सेट कर दीजिए, या तो फिर जहाँ भी आपको अच्छी लगती है वहाँ पर सेट कर दीजिए। फिर तीन डॉट पर जाइए, डुप्लीकेट क्रिएट करें और फिर दूसरी भी आप जहाँ पर भी आपको, ठीक है, दो या तीन आपको इस तरीके से डुप्लीकेट क्रिएट करके जहाँ जहाँ आपको अच्छा लगता है वहाँ पर आपने इसको सेट कर देना है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर इस तरह से तीन इमेज तीन इमेज को ऐड कर देता हूँ। ओके, अब इस वाले तीनों इमेज को आपको पूरी वीडियो में आगे तक ले लेना है, ठीक है। मैं फटाफट से ले लेता हूँ। लेयर को पूरा करने के बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे जाना है, फिर जाना है लेयर पे, फिर जाना है मीडिया पे और यहाँ पर एक और इमेज मैंने दी है तो इस वाली इमेज को आपने यहाँ पे ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ से देखो इस तरीके से रख देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस वाले पॉइंट पे आ जाना है, इस वाले ऑप्शन पे आके इसको आपको ऐसे घुमा देना है, उल्टा कर देना है। उल्टा करने के बाद राइट के बटन पर क्लिक कर लीजिए। अब इसके ऊपर क्लिक कीजिए और इसको पहले पूरी वीडियो में आगे तक ले जाइए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पर आ जाना है और दोस्तों इसको पहले घुमा के हम यहाँ पर इस तरीके से सेट कर लेते हैं, ठीक है। साइज आपको पहले अभी मैं आगे जाकर हम थोड़ा से चेंज करेंगे। पहले हम यहाँ पे आ जाते हैं नीचे की तरफ ब्लेंडिंग में और ब्लेंडिंग पे जाके इसको आपने स्क्रीन कर देना है, ठीक है। फिर राइट के बटन पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले लेयर पे क्लिक कीजिए। अब इसको आपको यहाँ पर अपने हिसाब से जितनी भी साइज आप रखना चाहते हो उतनी रख के यहाँ पर आपने सेट कर देना है इस तरीके से, ओके। तो ये वाली इमेज यहाँ पे सेट हो चुकी है। उसके बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं सिर्फ बटरफ्लाई को ऐड कर देना है। तो बटरफ्लाई को ऐड करना है, लेयर पे जाइए, फिर जाइए स्टिकर्स पे और यहाँ पर आपको एक मिल जाएगा ऑप्शन, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको यहाँ पर देख लेना है। तो यहाँ पर आपको फेरी टेल का एक स्टिकर मिलेगा, ठीक है। अगर ये वाला स्टिकर आपके काइनमास्टर में नहीं है तो आपको एकदम नीचे आ जाना है, गेट मोर पे जाना है और अपना डेटा ऑन रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आ जाना है डेकोरेटिव में। डेकोरेट पे जाओगे तो आपको यहाँ से आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। अब जैसे नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देखिए मिल जाए फेरी टेल यहाँ पर, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इसको यहाँ से आपने डाउनलोड कर लेना है। फिर यहाँ से बैक आ जाना है। अब यहाँ पे वो ऐड हो चुका होगा तो आपको जैसे यहाँ पे डाउनलोड करोगे यहाँ पे आ जाएगा। तो जैसे आ जाए यहाँ पर इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। तो आ जाओगे तो बहुत से यहाँ पे बटरफ्लाई मिलेगा, इसमें जो भी आपको पसंद आता है उसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ओके। अब ऐड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों इसको आपको पूरी वीडियो में आपको आगे तक ले लेना है इस तरीके से, ओके। फिर से आपको स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है इतना करके और फिर अब आपको इसकी साइज आपको छोटी करके या तो फिर जितने भी आप रखना चाहते हो वहाँ पे रख के यहाँ पर एक ऊपर सेट कर देना है और फिर यहाँ पे इसका आपको एक डुप्लीकेट बना लें। यहाँ पे तीन डॉट पे जाके डुप्लीकेट ले लीजिए और इसको आप यहाँ पे एक नीचे की तरफ यहाँ पे सेट कर लीजिए, ठीक है। तो दो बटरफ्लाई इस तरीके से आपने सेट कर देना है और इसी के साथ आपकी पूरी वीडियो कंप्लीट बन जाएगी, ठीक है। मैं आपको इसका थोड़ा सा प्रीव्यू भी मैं दिखा देता हूँ। तो इतना करने के बाद आपको देखिए इस तरीके से आपकी पूरी वीडियो कंप्लीट बन जाएगी। जैसी आपकी पूरी वीडियो कंप्लीट बन जाए आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है।
बेचारे फ्रेशर्स सब चिकन्स की तरह पीले पीले पड़ गए।
तो एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद दोस्तों जो भी क्वालिटी चाहिए उस वाले क्वालिटी को सिलेक्ट करके वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिए।
यो।
जैसे आप इस वाले वीडियो को एक्सपोर्ट करोगे आपकी वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगी। दोस्तों I hope आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए हो तो लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।